Hey hello all, my name is Prashant, founder of Digital Trainee. आज का बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, strategy for best performing campaign. Digital marketing में आप एंटर हो चुके हैं या digital marketing आप कर रहे हो, तो बेस्ट परफॉर्मिंग कैंपेन करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपकी अकाउंटेबिलिटी है। तो एज अ डिजिटल मार्केटर आपको लो कॉस्ट में हाई रिजल्ट जनरेट करना है। क्या करना है, क्या करना है, वापस कमेंट में बताइए। लो कॉस्ट में हाई रिजल्ट जनरेट करना है, यस और नो। तो ये जो आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो को लास्ट तक आप देखेंगे तो आप भी एक अच्छा बेस्ट परफॉर्मिंग कैंपेन्स आपके कंपनी के लिए हो या फिर आप कहाँ पे जॉब कर रहे हो वहां पे भी आप कर पाएंगे। सो इस वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है। इस, इस चैनल पे आप नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकॉन पे हिट कर लेना और आपके दोस्तों के साथ भी शेयर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल कंटेंट्स आती है जो कि आपकी जो सेल्स है, आपका जो बिजनेस है और आपके जो परफॉर्मेंस है वो हाईली इंक्रीज हो जाएगा। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं आपके एक फर्स्ट कैंपेन। ये परफॉर्मिंग कैंपेन क्या होता है? सबसे पहले तो आपको, आपके पास क्या है, आपका खुद का प्रोडक्ट्स और सर्विसेज है, राइट। आपका एक खुद का क्या है, प्रोडक्ट्स है और सर्विसेज है, और उसके क्या है, मार्केट्स है, उसका क्या है, एक मार्केट्स है जहां पे आप उसको प्रमोट करते हो, राइट। तो ये दोनों तक क्या करते हैं अपन, प्रमोशन करते हैं by using Facebook, Google, email, YouTube, whatever. इसको क्या करते हैं आप, क्या करते हो, उसको डायरेक्टली उस मार्केट में आपके प्रोडक्ट्स को ये प्रमोट करते हो, राइट। तो प्रमोट जब करते हो तो क्या करते हो, उसमें क्या करना चाहिए आपको कि उसमें प्रॉब्लम्स इन योर मार्केट, कि एग्जैक्टली जो आपका मार्केट है, इस मार्केट में एग्जैक्टली प्रॉब्लम्स क्या है। फॉर एग्जाम्पल मैं मेरा खुद का Digital Trainee का केस स्टडी दूं तो आज प्रॉब्लम्स क्या है मार्केट में। मेरा मार्केट तो है कि मुझे digital marketing course और डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज देना है। क्या दो, दो चीजें मुझे देनी है। मेरा मार्केट क्या है कि इंडिया में मुझे जो बिजनेस ओनर्स है, जो एंटरप्रेन्योर्स है, जो कंपनीज है, कॉर्पोरेट्स है, उनको डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज भी देना है और डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग भी देना है। तो ऑब्वियसली मेरा मार्केट सेट है, लेकिन एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम्स क्या आ रही है वो फाइंड करना जरूरी है। जो ट्रेनिंग में क्या हो रहा है, सबको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन ट्रेनिंग नहीं मिल रहा है, ये प्रॉब्लम्स। बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स है, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स है, लेकिन कोई भी प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन पे फोकस नहीं कर रहा है, तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम्स है। कोई प्रैक्टिस करा के नहीं ले रहा है, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम्स है। बहुत सारे डमी वेबसाइट्स पे काम कर रहा है, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम्स है। तो मैंने, हमने क्या किया, बहुत सारे प्रॉब्लम्स को क्या किया, लिस्ट आउट किया। आपको भी क्या करना है, आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज में, आपके मार्केट्स में क्या प्रॉब्लम्स है उसको लिस्ट आउट करना है।
उसको क्या करना है, लिस्ट आउट करना है। करिए करिए, आपको देखो नॉलेज से कुछ नहीं होगा, इंप्लीमेंटेशन से होने वाला है। मैं कितना भी वीडियो देख लो आप कुछ फर्क नहीं करने वाला। जब आप इंप्लीमेंट करोगे उसको, आप एक चेकलिस्ट निकालिए, अभी निकालिए, पॉज करिए वीडियो को, लगे तो कोई दिक्कत नहीं, पॉज कर लीजिए वीडियो को, लेकिन चेकलिस्ट निकालिए कि आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज में, आपकी जो मार्केट्स है उसमें आपका प्रोडक्ट्स और सर्विसेज क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है। तो इसकी चेकलिस्ट आपको निकालनी पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, डायरेक्टली प्रोडक्ट को क्या करते हैं, मार्केट करना स्टार्ट करते हैं, उसकी यूएसपीज डालते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा हंड्रेड परसेंट ट्रेनिंग प्रैक्टिकल है, हमारा अच्छा कंपनी, हमारा बेस्ट कंपनी, हमारा अवार्ड विनिंग है, हमारा ये है वो है, वो तो हो गया आपके फीचर्स। फीचर्स लोगों को नहीं पता चल रहा है आज। आप क्या आपके ऑडियंस का प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो वो चाहिए आज लोगों को। मेरा लग्जरियस फ्लैट है, ओके, फिर ये मैं क्या करूं, लग्जरियस फ्लैट है, हमारा लग्जरियस फ्लैट है, मेरा रियल एस्टेट कंपनी है, फॉर एग्जांपल आप रियल एस्टेट कंपनी के लिए काम कर रहे हो तो लग्जरियस फ्लैट ये कि आपके फीचर है, लेकिन लग्जरियस फ्लैट की वजह से कि आपका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो आपका बढ़ जाता है, उसके वजह से आप और भी अच्छा फील कर पाएंगे। ये उसका क्या है, पेन क्या है कि उनको क्या चाहिए, उनके पास पैसा तो है लेकिन उनको क्या स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग चाहिए। तो आपको क्या करना है, आपके बिजनेसेस के बारे में, आपके प्रोडक्ट्स के बारे में एक चेकलिस्ट निकालना है कि एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम्स आज मार्केट में आ रहे हैं। लेट से मैं आपको एग्जांपल दूं तो Digital Trainee और डिजिटाइज ब्रांड, डिजिटाइज ब्रांड में हमारा एक डिजिटाइज ब्रांड हमारा खुद का डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज कंपनी है और Digital Trainee हमारा इंस्टीट्यूट है। तो एग्जैक्टली इंस्टीट्यूट में प्रॉब्लम आ रही है, जैसे मैंने बोला इंप्लीमेंटेशन पे कोई फोकस नहीं कर रहा, कोई प्रैक्टिस पे फोकस नहीं कर रहा है, कोई चैनल एक्सपर्टाइज पे फोकस नहीं कर रहा है, तो मैंने क्या किया, उसके एक चेकलिस्ट निकाल दी। ओके, तो फिर लास्ट आपका सॉल्यूशन क्या है कि आप कैसे उसको सॉल्व करोगे, ये आपको एक क्या करना है, कंटेंट पे डालना है। क्या करना है, सॉल्यूशन और मैसेज, क्योंकि देखो मैसेज इज बहुत इंपॉर्टेंट होता है, message is very very important, क्योंकि आप क्या सॉल्यूशन दे रहे हो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये तो आपके प्रॉब्लम से इंप्लीमेंटेशन ट्रेनिंग है। तो हमने क्या एक कैंपेन्स बनाया कि वी आर इंडिया फर्स्ट ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पे इंप्लीमेंटेशन आपको प्रैक्टिस करने में हेल्प करेगा, आपको हर एक डाउट्स को सॉल्व करने को हेल्प करेगा, और ऐसा मैसेज डिलीवर किया, ऐसे पॉइंट्स डिलीवर किए उस वीडियोस में, मैंने मेरे कैंपेन्स में आपको एक लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो देख लीजिएगा, उसमें यूजर्स के प्रॉब्लम सॉल्व हो रहे हैं और उसके वजह से हमें बहुत ज्यादा लीड जनरेट हुई। हमारे, हमें जो कॉस्ट पर लीड जो आई है बहुत लो, लो कॉस्ट में जनरेट हुई है, क्योंकि एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम आप मार्केट का क्या कर रहे हो, सॉल्व कर रहे हो। और मैसेज सॉल्यूशन जो आपकी चेकलिस्ट है वो निकालना है, उसके सॉल्यूशंस, ओके सॉल्यूशंस निकाल दिए कि हम ऐसे ऐसे है कि आपको अब एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम आपका ये है और उसको हम सॉल्व कर रहे हैं, राइट। तो ये प्रॉब्लम्स और सॉल्यूशन में आपको बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा। यहाँ पे डिजिटल मार्केटर काम नहीं करते। <laughs> आपको लो कॉस्ट में हाई रिजल्ट चाहिए ना, तो यहाँ पे आपको काम करना पड़ेगा मैसेज, इंफॉर्मेशन एंड कंटेंट, क्योंकि आपका जो दिखता है वही, कमेंट में बताइए, कमेंट में बताइए, जो दिखता है वही बिकता है। करेक्ट बताया आपने कमेंट पे, कमेंट पे बताइए मुझे क्या होता है। तो ऑब्वियसली आज मैसेज इंफॉर्मेशन कंटेंट पे इतना ज्यादा आपको फोकस करना है, इतना ज्यादा फोकस करना है कि वही आपका रिजल्ट्स आपको बहुत ज्यादा देगा। क्योंकि ये लोग, ये डिजिटल मार्केटर किसी का तो भी कंटेंट देखते हैं, कॉम्पिटिटर्स को थोड़ा सा चेंजेस करते हैं और थोड़ा सा इधर उधर रिसर्च ही नहीं कर रहे। रिसर्च करना है आपको, डेप्थ में रिसर्च करना है उस कंटेंट के बारे में, आपके सर्विसेज के बारे में, आपके प्रोडक्ट्स के बारे में। इतना डेप्थ रिसर्च कीजिए, इतना डेप्थ जाइए कि ये कंटेंट जब आप लोगों तक जाएगा वो लगेगा यार नहीं ये सच में अटेंशन स्पैम, आपका अटेंशन जो है लोगों को फटाक से वो ले लेगा और आपको अच्छे से रिजल्ट्स आएंगे। हमने ये किया है, हमारे हम क्लाइंट्स के लिए करते हैं और हमने बहुत लो कॉस्ट में रिजल्ट जनरेट किए और वही आपको भी करना है। तो मैसेज पे बहुत काम कीजिए, सॉल्यूशन पे सबसे ज्यादा हमें हम फोकस करते हैं, हमारी एजेंसी फोकस करती है, हम हमारे जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जो स्टूडेंट्स को भी बताते हैं कि योर मैसेज और योर डिलीवर्स जो है वो इंपॉर्टेंट है। फिर जाके आपके कैंपेन्स होंगे, फिर जाके आपका मीडियम होगा, क्योंकि आपके पास आपका मैसेज ही नहीं है, आपको आपके प्रॉब्लम ही पता नहीं है और आप मार्केटिंग करना स्टार्ट कर दिए थे। मार्केटिंग तो बाद में है, फिर पहले तो क्या करना है आपको फिर बाद में क्या करना, सॉल्यूशंस पता चल गया, मैसेज आपका एक रेडी है, तो फिर आपको मीडियम डिसाइड करना है कि फेसबुक पे करना है, इंस्टाग्राम पे करना है, यूट्यूब पे करना है, ईमेल पे करना है, एसएमएस पे करना है। क्योंकि जब मैसेज होगा वो मैसेज अभी आपके ऑडियंस तक जाना चाहिए ना, आपके मार्केट्स पे जाना चाहिए, यस और नो। तो ये ये मीडियम जो भी होगा, सारे मीडियम का यूज करेंगे digitally, Facebook, Insta, Twitter, LinkedIn, Google, सब मीडियम का यूज कर लेंगे और आपके मार्केट पे उसको डिलीवर करेंगे। तब जाके देखिए आपको रिजल्ट्स कैसे मिलते हैं। तो ऑब्वियसली सबसे ज्यादा वर्क कीजिए गाइज, आपको बेस्ट परफॉर्मिंग रिजल्ट चाहिए हो, सच में बेस्ट परफॉर्मिंग रिजल्ट चाहिए हो तो क्या करो, आपके मैसेज, हाँ कभी कभी हो सकता है वो रिजल्ट्स ना मिले, लेकिन अगेन एक्सपेरिमेंट करना है, अगेन ढूंढना है कि एग्जैक्टली और मैं क्या भूल रहा हूँ, और देखना है मैसेज में कुछ कंटिन्यूअसली चेंज करना है। ये साइकिल घुमाते रहनी है, घुमाते रहनी है, घुमाते रहनी है। एक एग्जांपल और भी देता हूँ, क्रेड का भी एग्जांपल देखा आपने, क्रेड का एक न्यूज चल रहा है, गोविंदा ने बुला, गोविंदा को बुला दिया, माधुरी दीक्षित को बुला दिया, बप्पी लहरी को बुला दिया, ऐसे बड़े बड़े अनिल कपूर को बुला दिया, ऐसे बड़े बड़े मल्टीपल मल्टीपल्स क्या किया, एड चलाया है, उसके वजह से उनको अच्छा अच्छा रिजल्ट्स मिला है। तो आपको भी कंटिन्यूअसली देखना है कि आज क्या था प्रॉब्लम्स, क्या था कि आज उनका क्रेडिट का जो प्रॉब्लम था कि जो मैं क्रेडिट कार्ड तो बिल पे कर रहा था लेकिन उसके ऊपर मुझे रिवॉर्ड्स वगैरह नहीं मिल रहे थे, तो वो रिवॉर्ड्स आपको दे रहे हैं, बहुत सारा बड़ा प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। तो प्रॉब्लम्स पे फोकस कीजिए, उसके सॉल्यूशन पे फोकस कीजिए और उसके फिर देखिए मैजिक क्रिएट क्या होता है। तो ऑब्वियसली बहुत बड़े बड़े केस स्टडीज है गाइज, आप देखिए, आप जितने भी बड़े बड़े कैंपेन्स आप देखिए, उनका एक ही फोकस होता है, customer problem solving. Customer problem solving content पे फोकस करते हैं, तभी जाके आपका कंटेंट बहुत ज्यादा मैजिक क्रिएट करता है। तो देखिए, आप देखिए, आपका मैसेज डिलीवर कीजिए, आपका मैसेज देखिए एंड वो लोगों तक डिलीवर कीजिए। जब आप डिलीवर कीजिए तो फिर आपका प्रोडक्ट, आपके सर्विसेज बहुत ज्यादा रन होगी। इसको लिख लीजिए, लिख लीजिए इसको आपके नोटबुक पे लिख लीजिए, मालूम है सिर्फ वीडियो देखे मत, रुको रुको, वीडियो को पॉज करो, देखो मैं डायग्राम दिखा रहा हूँ, पॉज कीजिए वीडियो को, दिख लिया डायग्राम, स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, लिख लीजिए और कल से इसको परफॉर्म कीजिए। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट पे जरूर बताइए कैसा लगा इस वीडियो, नया वीडियो किस पे चाहिए उसका भी कमेंट करके बताइए, सो दैट उसके ऊपर मैं आपको एक वीडियो बना दूं। अगेन सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वापस वापस एज अ मार्केटर हूँ भाई तो सब्सक्राइब करो, बोलूंगा ही आपको, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much guys for watching this video.